नमस्कार मैं हूँ सुमेट एंडी टीवी में आपका बहुत-बहुत स्वावत है आज हमाई साथ में है टेलिवीजन एक्टरस और बिग बॉस सत्रा कंटेस्टरेंट रिंकू धवन जो की बिग बॉस सत्रा को लेकर हमसे खुलकर बाच्छीत करेंगी चले हम आपको उनसे मिल है तो घर से बाहर आने के बाद आपके जीवन में क्या-क्या बदलावाएं हैं अरे बहुत ही बढ़ियां भाईया मतलब जैसे आप बोलो टेन फोल्स ऑखनॉलिजमेंट टेन फोल्स मुझे लगता है मेरा सोशल मीडिया चला गया जो यून वस नॉट ना ग्रेट वेट व a lot of connectivity हो गई है मीडिया के साथ के लो बहतों के साथ के लो इन जेनरल लोगों के साथ इतना की जैसे मैं इंडस्री में तो अल्मॉस्ट चब्विस साल से हूँ तो मुझे लोग किरदार के नाम से जानते थे बट बिग बॉस ने literally in the literal sense मुझे as Rinkoo Dhawan introduced here to the world तो अब जब मैं क Oh Big Boss you know so it has been a beautiful experience and बहुत अच्छी उमीद से ज्यादा मिला Big Boss से निकल के wonderful experience Big Boss के घर में हर अलग-अलग मानसिपता वाले लोग थे तो आपको घर में उन लोगों के साथ मैनिज करना कितना मुश्किल रहा क्योंकि आए दिन आपके जगड़े हुपे रहे थे But I'll tell you what Sumit, मुझसे कोई जगड़ता नहीं था Which is I don't know a good thing, bad thing, bad thing for the show but a good thing I don't know what a line of respect maintained And honestly speaking in that matter I did receive that respect on genuine terms from everybody You know बाकी अहाँ अलग-अलग मानसिपता के लोग थे उनके साथ डील करना बहुत-बड़ा टास्क महीं था Because I think मैं मेरी लाइफ की जर्णी में बहुत सेटल, कूल और काम हो गई हूँ You know, मेरी लाइफ की अपस औंडाउस है And हम अपनी जिंदगी में भी नॉर्मल लाइफ में भी बहुत ऐसे लोगों से मिलते हैं अच्छे लोगों से, आड़े-ठेड़े लोगों से, अजीव experiences या जो भी आपके हैलो होंगी कि smooth sailing था पर सबसे बनाबटी कौन था आपके लिए यारब मैं क्या बोलू, अब जब मैं वहां थी तो देखे, मैं ना इनसान को हमेशा उसके face value पे लेती हूँ या आप मुझ से अच्छे से बात करें तो मैं अच्छे से बात करें मीडिया से ही सुनी, तो मुझे लगा था मना रहा, अब fake बोलो या person of convenience बोलो तो जब तक उनके, मैंने हमेशा ये वहां उस घर में भी उससे personally ये बात बोली थी और बाहर आके भी मैंने अपना वही statement रीटें के है, कि आप बहुत convenience की लड़की है कि जब तक आपके checkbox पे green tick हो रहा है all is well with you, and that can be from anybody but the minute आपके checkboxes green tick नहीं हो रहे है तो आप flare-up हो जाती है, आपका एक अजीब ही रूप सामने आता है मैं इस चीज़ आप से पूछना चमगा, क्या मना रहा है वो चीज़ देखी कि मैं Priyanka Chopra की कजन हो, परिनीदी की कजन हो, ऐसे कुछ attitude देखा उनका घर में नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, she's definitely, मतलब मुझे तो honestly जाने से पता भी नहीं था कि वो उनकी relative है, over the time of course पता चला, but तो मैं क्यों जोट की, हाँ यार उसने बड़ा ये जब मुझे पता ही नहीं चला, और over the time पता चला, which means she, उसने कभी उस चीज़ का show off किया ही नहीं, नहीं उस चीज़ को कभी अपनी तरफ से बहार लाने दिया, अब किसी और contestant ने उस पर उंगली उठाई, knowing the fact कि ये उनकी relative है, पर उसने कभी इस चीज़ के बारे में boast नहीं किया है, never हम जैसा की show में देखने को हमको मिलता है कि लड़ रहे हैं, जगड़ रहे हैं, ये really होता है कि प्रॉपर एक स्क्रिप्टिट रहती है, जो की हम सुनने में आता है कि प्रॉपर एक स्क्रिप्टिट रहता है नहीं भाइ, कुछ scripted नहीं है भाइ, कुछ scripted नहीं है, it's all real, it's all real, इंसान का temperament से, flare up से, understanding से, calm down से, cool down से, musti, mazag, गाने-गाना, एक दूसरे को छेंड़ना, उंडली करना, सब कुछ real है, सब हम थे, हमारा स्तथव था, आप ये बोलो, कि उस चीज़ को मैं 100% यह scripted चो नहीं है, this is what we are ठीक है, जो हमारे equations बनते हैं, कुछ अच्छे, कुछ बुरे, कुछ खटे, कुछ मीठे, उस basis पर पूरी चीज़े चलती रहती है उस basis पर आपको edited जो भी अच्छा बुरा जो भी चलता है वो आपको television पर दिखाई दिया जाता है there is nothing like scripted, but अगर आप यह बोलिये कि big boss का इसमें क्या role है तो भाईया वो लोग like हर contestant के पीछे there's a team of minimum I think three people, you know, who's observing us, who's reading us, who's trying to understand us, understand our equations, तो उस basis पर हमें वो guidance, आप समझो आप मेरे बारे में कुछ बुड़ा भोल रहे हो, पर मेरे मुँपे आप बहुत मीठे हो तो guidance वही आती थी या feedback वही आता था कि you're taking your relations very seriously, but your friends are not taking you seriously तो उतनी ही feedback हमें मिलता था अब इसके आगे आपको क्या करना है, आपको लेड़ना है you know, बैठके बात करनी है discussion करनी है, बात करनी बन करनी है ये entirely आपके उपर है वोई script है चूले है लिंकु जी, काफी हमें social media पर ये ख़बर viral होती रहते कि big boss का घर haunted है आप तो रहके आई हैं तो आपको कुछ इस haunted experience कुछ हुआ आपके साथ नहीं, और अगर होता मैं भाग जा दी वहां से मुझे ऐसा थाइंक्फुल ही मुझे ऐसा नहीं experience होगा कुछ भी, बट अगर होता ना भाया मैं चली जा दी, मैं नहीं रह पाती वहां पर, मैं बहुत अर्थी उन चीजों से मेरा आप से एक आखरी सवाल, अभी हाल ही बॉलेवर्ड एक्टरस पूनम पंडे का निधन हुआ है आपको ये जे God, it's so shocking to hear that मतलब कुछ देर पहली मैंने वो news पड़ी तो मैं आपसे ही जाता चाहता हूँ कि industry में काफी समय से ये ख़़र ये निकल के सामने आती है, किसी celebrity का heart attack से निधन हो गया है, किसी का cancer और दूसरी बीमारी से हो गया है, तो कहीं न कहीं इसका कारण क्या है कहीं इसका कारण एक health issues तो नहीं है, जो आप surgery करा रहे है या तो आप कुछ duplicate supplements ले रहे हैं, इसका कारण क्या है, आपसे बेतर कोई नहीं बता सकता Honestly, मैं नहीं बता सकती क्योंकि मैंने आज तक अपनी लाइफ में ऐसी कोई चीज नहीं की है You know, all this, चाहे आप वो surgeries बोल लो, चाहे वो artificial क्या बोलते हैं उसको, वो लोग Supplements, steroids Supplements, steroids यह वो जो भी यह सारी चीज़, मैंने आज तक नहीं की है, तो नाम मुझे पता है कि इसको लेने से, इसका ill effect क्या होता है, I don't know I have no clue, but yeah I'm sure कही न, कही हमारी lifestyle बहुत जिम्मेदार रहते है, वो lifestyle में आप, यह जो चीज़े हमने बात की वो हो जाए है, एक basic हमरा pattern of living क्या है, pattern of living is not whether I'm going for a party or not that is not my pattern of living, it is in general how I start my day, जैसे हम कहते है, why do millionaires become millionaires, because they have a discipline in their life, so how well are we disciplined in our life is what our body takes over, तो बाकि इन सब चीजों के बारे में मुझे बिलकुल knowledge नहीं है रिंकुजी हमसे जुनने के लिए बहुत बहुत धन्वाद तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थाइंक यू, थाइंक यू सुमित जी तो अ प्लेजर ये थी हमारे साथ टेलिवीजन एक्रेस और बिग बॉस सत्रा कंटेस्टन रिंकु धवन जिनोंने हमसे बिग बॉस से जोड़ी काफी बातों पर खुलके चर्चा जाती है आज के लिए बस एक में नमश्क्राइब